हेलो सो वेलकम बेक तो टेक्निकल गेमिंग मैं सिंपलब सिंग आज आपको आइफोन एट और आइफोन एट प्लस के बारे में बताऊंगा कि यह वर्थ है बाइंग के क्या इसमें नया है क्या इसमें पुराणा है तो आइए शुरू करते हैं इस इच्छे में दिखने में ज्यादा कोई फ़रग नहीं है तो आइपून 8 में आपको तीछे ग्लास पेनल मिल जाता है जो आपको आइपोन 7 में नहीं मिलता अफिर नीचे की तरफ 3.5 mm को audio jack नहीं मिलता है, आपको तिरफ एपल लाइटिंग पोर्ट मिलेगा, फिरम आते हैं चिप के ओपर, इसमें है एपल A11 Bionic Chip और आइफोन 7 में थी एपल A10 Fusion Chip, तो यह आपको 70% ज्यादर बैटरी Efficiency देगा, साथ में 25% फास्टर है, A10 Fusion Chip से फिरम आते ह एपल के नहीं, GPU में यह एपो 30% तक ज्यादर ग्राफिक्स देगा, तो फिरम आते हैं आइफोन 8 Plus की तरफ, आइफोन 8 Plus में 5.5, इंसकी डिस्प्ले है, आइफोन 7 Plus की तरफ, बागी सब कुछ आइफोन 8 जैसा सेम है, सिरफ एक कैमरे का फरक है, की आइफोन 8 Plus में dual camera है, dual camera को हम portrait mode बोलते हैं, portrait mode ऐसा फीचर है iPhone का, जिससे वह image की और background की depth नाप लेता है, और जो आके background को बोकी effect दे देता है, लेकिन इसमें एक और ने फीचर है, studio lighting का, studio lighting में वह अपके depth नाप के background को आपके पूरा black card देगा, या फिर उस background में थोड़े changes ले आएगा, या फिर launching price है, और आगे अगर आप अपने GB बढ़ाएंगे तो आपका प्राइस बढ़ते ही जाएगा, लेकिन iPhone 7 40-45,000 में starting हो जाती है, तो मैं आप से advice करूंगा कि जिनके पास iPhone 7 या 7 Plus है, वह upgrade का ना सोचे, और अगर वो करना चाहते हैं, तो iPhone X की तरफ बढ़े, और जो लोग iPhone 8 लेना चाहते हैं, यह उनके लिए मैं यह कहना चाहूंगा कि आप थोड़े से पैसे और डलके iPhone X लेजे क्योंकि वह ज्यादा अच्छी innovation है, और वह ज्यादा अच्छा प्रोड़क्ट है, आप प्लीज इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, और आप टेकिनल गेमिंग